बीजासन में कल रात फिर दिखा जंगली जानवर तेंद्वा गौशाला पहुचकर गाये के बच्छडे पर हमला किया CCTV में हुआ कैट मंदिर के आसपास महरास्टर सीमा में जंगली जानवर की मूमेंट बढ़ गई है 45 दिनों में तीन बार शिकार कर चुका है जंगली जानवर एक मुरगा एक कुत्ता और एक बच्छडे का शिकार किया है कल रात बीजासन मंदिर की गौशाला में कैद हुआ जंगली जानवर प्रत्यक्ष दर्शियों के अनुसार तेंद्वे ने किया था कल रात हमला महारास्टर वन विभाग को सूचना देने के बाद भी मोन है वन विभाग मंदे समिती के बजारिया सोलंकी ने बताया कि मंगलवार रात एक बज़े के करीब मा बीजासन मंदिर की गौशाला में जंगली जानवर आया जिसने एक बच्छडे पर हमला कर दिया हमला हुआ जो मंदिर के CCTV कैमरे में भी दिख रहा है जब गाय चिलाने लगी तो गौशाला में सोय करमचारी जागे और जंगली जानवर को देखकर चिला कर भगाए जो शिव मंदे तरब भागा महरास्टर वन विभाग की अधिकारी विपिन महान को फोन पर सूचना दी गई बीजासन मंदिर की गौशाला में एक बच्छडे का शिकार किया है इसको पकड़ने के लिए पिंजरा लगाए बन विभाग के अधिकारियों ने बताया कि पिंजरा लगाने के लिए हमारे को परमीशन लेना पड़ती है और जंगल का प्राणी है उसे पकड़कर जंगल में ही छोड़ना पड़ता है कि कम से कम एक से तेड़ बजे के बीच में जंगली जानवर के पीछे से आया और दोसाला के पार पारखन में सारी गाई थी और कुछ गाई अंदर भी बच्छडे का शिकार किया है और गाया बच्छडे का सिकार किया के से मानम पड़ा वहां से पंडित जी और कुछ बच्चें वहां सो रहे तो वहां जानवर खड़ा था और एक बच्चडे को शिकार करते वे देख लिया बगाया किसा बगाया उन्हें आवाज मारी तो फिर उदर उदर दोसादा में गुष्टे वे पीछे से कुछ के बग गया इसकी सुचना आपने वहां विभाग को गला हूं तो उनने बता है कि हम जंगल को जंगल में पिंजरा रखने का परमिशन नहीं दे रहे हैं इसको पकड़ने का अधिकार हमारा नहीं है वह जंगल में ही रहेगा यूं बता रहे हैं और जढ़ मरहने में किछनी बार से हामला कर चुका है कम सब स्काम तीन बार आ चुका है यह मंदिर आसपास जंगल में पे profitable जंग्डी जानवर क्या दिख रहा है जंग्डी जानवर सीची टेवी के पूटेज में दीख रहा है कि वो तीन दवाई है झाल झाल